हेलो व्यूअर्स, नमस्कार। आज मैं आपके लिए लाई हूँ नींबू का काला अचार, जिसे ना बीमारी में भी खा सकते हैं, बहुत फायदेमंद होता है। जितना पुराना होता है यह नींबू का अचार उतना ही अच्छा होता है। आज देखेंगे हम किस तरह से बनाएंगे। ये देखिए, नींबू का काला अचार बनाने के लिए हमको क्या क्या सामग्री चाहिए। हम काला नींबू बनाने जा रहे हैं। ये मैंने 1.5-2 साल पुराना नींबू है, इस तरह से हो जाता है ये काला। 1 से 1.5 साल लगता है काला होने के लिए। तो आइए हम देखते हैं किस तरह से बनाएंगे। ये देखिए, मैंने ये नींबू ली है, इसको अच्छी तरह से धो के पोंछ लें, पानी का अंश नहीं होना चाहिए। और जहाँ तक हो सके आप ये पतला नींबू का छिलका होता है वही छांटे, वो अच्छे रहते हैं अचार के लिए। और इस तरह के नींबू छांटे। और इसमें से अगर कोई दागी वागी हो, जैसे इस तरह से मैंने छांट दिए हैं, इसमें ऐसे दाग हो या हरा हो, हरे रंग का हो, तो वो ये सब छांट दे नींबू, क्योंकि ये हमारे अचार को ख़राब कर देता है। हम इसको निचोड़ने में ले लेंगे, इसका रस इस्तेमाल कर लेंगे भले। अब देखेंगे इसके लिए मसाले को क्या क्या चाहिए हमको। ये मैंने 50 ग्राम डोंडा इलायची ली है और 50 ग्राम जीरा लिया है और शक्कर ली है आधा किलो, और ये 5 ग्राम लौंग ली हैं और 2 टीस्पून लिए हैं मैंने अजवाइन, और ये 50 ग्राम काली मिर्ची ली है और ये 250 ग्राम लिया है नमक। अब देखेंगे हम इसको पहले ये सब तीनों चीज़ों को, चारों चीज़ों को भून लेंगे। सब मसालों को हम शक्कर और नमक छोड़ के बाकी मसाले हम भून लेंगे। देखेंगे, ये देखिए, ये इसको डोंडा इलायची को भून लेंगे, इसी में लौंग भी भून लेंगे, काली मिर्ची भी, ये तीनों चीज़ें भून लेंगे। ये देखिए, खुशबू आने लगे। ज़्यादा नहीं भूनना है मसाले को, हल्का सा भूनना है बस। गैस बंद कर देंगे और जीरा और अजवाइन एक साथ भून लेंगे हम। देखिए, अब जीरा और अजवाइन भी हम भून लेंगे। और ये थोड़ा हल्का भुनेगा तब हम गैस बंद करेंगे। इसी के साथ मैं हींग भी भून लूँगी। हींग आप डले वाली लें जहाँ तक तो अच्छा है, क्योंकि अचार खराब हो जाता है वो पीसी हुई बाजार की हींग से। तो यहाँ मैं डले वाली हींग इस्तेमाल कर रही हूँ।
ये 5 ग्राम मैंने हींग ली है इसमें। अब इसी के साथ मैं इसको हींग को भून लूँगी। इसको रुई में भी भून सकते हैं, रुई जला के रुई के अंदर रख के और भून लेते हैं, लेकिन मैं जीरे में भून लेती हूँ। अब गैस बंद कर देंगे। ये भुन गया है। ये देखिए अभी कढ़ाई गर्म है तो हम नमक थोड़ा सा इसमें डाल के निकाल लेंगे, क्योंकि हो सकता है इसमें कुछ नमी हो तो निकल जाए। क्योंकि पहले तो खड़े नमक को बाकायदा धो के सुखा के पीस के बनाया जाता था, लेकिन अब ये बाजार के नमक आते हैं तो थोड़ा सा हम इसको इसकी नमी निकालने के लिए गरम कढ़ाई में इसको भून ले रहे हैं। ये देखिए हमने सब मसाला भून लिया। इसमें लौंग, काली मिर्ची, डोंडा इलायची, हींग, जीरा, अजवाइन, ये सब हमने इसको भून लिया और थोड़ा नमक को भी गरम कढ़ाई में भून लिया है। अब हम इसको पीस के मिक्सर में और बारीक छलनी से छान लेंगे, आटे की छलनी से इसको छान लेंगे। ये देखिए ये गरम मसाला हमने भून के पीस लिया है, बारीक छान लिया है इसको। और ये हमने नींबू भी निचोड़ लिए हैं 8 एक। और अब नींबू हम कैसे काटेंगे देखेंगे। देखिए नींबू को इस तरह से रख के और हम इसके 8 टुकड़े कर देंगे। ये इस तरह से काटेंगे, ऐसे सारे नींबू काट लेंगे सारे। इस तरह से हम काट के रखें पहले से। अब हम इसमें सारा मसाला मिला देंगे। इसमें शक्कर डाल दें, नमक डाल दें, नींबू का रस डाल दें, पहले मसाला डाल देंगे, नींबू का रस डाल देंगे, इसको हम मिला देंगे। इसको हम मर्तबान में भरेंगे थोड़ा पानी छोड़ने से, और फिर इसको हम धूप देंगे जब तक इसकी शक्कर पक नहीं जाए अच्छे से, तब तक हमें धूप देना है। अच्छी कड़क धूप दें। इसको मर्तबान का मुंह कपड़े से बांधकर, देखिए ये मैंने 2.5 किलो नींबू के लगभग लिया था और मसाले बताई हैं मैंने आपको कितने लिए हैं। अब इसको हम कांच की बरनी में भर के इसका मुंह बंद करके कपड़े से और धूप में रखेंगे। ये बहुत स्वादिष्ट भी होता है और स्वास्थ्यवर्धक भी होता है। अगर आपका मुंह खराब हो रहा हो, कसेला कसेला कड़वा है, कड़वा लग रहा है, तो ये अचार से अच्छा स्वाद हो जाता है। और इसमें हम अदरक भी डालेंगे। अदरक मैंने अभी धूप में एक धूप दे दी है। अब मैं अदरक इसमें मिला दूंगी। 1-2-4 घंटे की धूप देना है अदरक में। अब मैं अदरक भी इसमें डाल दूंगी। अगर आप अदरक धूप नहीं दे पाए तो कोई बात नहीं, बाद में भी मिला सकती हैं। ये देखिए, ये अदरक मैंने छील के और धो के अच्छे से धूप में 2-3 घंटे तक रखा था, तो ये इस तरह से हो गया। इसकी मात्रा आप अपने जितना रखना चाहें उतना रख सकती हैं, कोई वो नहीं है। और ये अदरक बहुत फ़ायदेमंद होता है और नींबू भी अच्छा, बुखार आ रहा हो या कुछ तो अच्छा मुंह करने के लिए इस अचार को खा लें, अदरक खा लें। अदरक भी बहुत स्वादिष्ट लगता है इसमें। ये देखिए, मैंने इसमें मिला दिया सारा मसाला। अब हम इसको कांच की बरनी में भर देंगे और धूप देंगे। इस अचार को हम 15-20 दिन के बाद खा सकते हैं। देखिए, अब हम इसको बरनी में भर देते हैं और फिर इसको धूप में रखेंगे। ये देखिए, बरनी में भर दिया है। अब हम इसका मुंह बंद करके और धूप में रख देंगे। धूप में हम रोज़ सुबह से शाम तक रखेंगे और सुबह रखते समय रोज़ हिला के थोड़ा सा इसको नींबू के अचार को और फिर रखेंगे कपड़ा बांध के, और वापस उसको ढक्कन लगा के शाम को अंदर रख लेंगे। और रोज़ सुबह 15 दिन 20 दिन तक कंटिन्यू इसको धूप देना है अच्छे से, ताकि ये धूप में पक जाए और ये 15-20 दिन बाद ये खाने लायक हो जाएगा। खाएं, खिलाएं और मौज मनाएं।